Good morning children. Today we are going to start the 18th chapter in EVS, No Place for Us. बेटा ये उन डिस्प्लेस्ड लोगों की स्टोरी आपके साथ शेयर की गई है जिनका घर एक डैम बनने के कारण उनसे छिन गया और फिर जो उन्हें घर दिया गया या उन्हें जो अपना घर बनाने के लिए जगह मिली वो उनको सूट नहीं करी या उन वहाँ पर उनको एडिक्वेट फैसिलिटीज़ नहीं मिली। और फिर उन्हें एक माइग्रेंट की तरह पहले वो जो उन्हें प्लेस अलॉट की गई वहाँ पर आए, वहाँ पर भी उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं हुई, फिर वो बड़े शहर मुंबई की ओर आए और वहाँ पर आके भी उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। तो यहाँ हम उन्हीं डिस्प्लेस्ड लोगों की प्रॉब्लम्स को स्टडी करेंगे और उन्हीं में से एक हैं जत्रिया भाई और इन्होंने क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस की ड्यू टू बीइंग डिस्प्लेस्ड, उन्हीं को हम यहाँ स्टडी करेंगे। Jatriya Bhai was sitting at the door with his daughter Jhimli. Jatriya भाई दरवाजे पर बैठे हैं अपनी बेटी झिमली के पास। They were waiting for Sidya. वो सिद्धिया का वेट कर रहे हैं। सिद्धिया उनका बेटा है। It was almost night but Sidya had not come home. ये लगभग रात हो गई है लेकिन सिद्धिया अभी वापस नहीं आया। Two years back Jatriya's family came to Mumbai from Sinduri village. दो साल पहले जत्रिया की फैमिली सिंदूरी गांव से यहाँ मुंबई आई। Here they only knew the family of a distant relative. यहाँ पे केवल वो एक डिस्टेंट रिलेटिव मतलब दूर के रिश्तेदार की आ, को ही जानते हैं और उन्हीं की फैमिली यहाँ पे रहती है। बेटा सिंदूरी विलेज में जब जत्रिया जत्रिया भाई थे तो सिंदूरी विलेज में भी उनकी रिक्वायरमेंट नहीं पूरी होती थी, उनको अपनी अर्निंग प्रॉपर नहीं हो पाती थी जिससे वो अपनी फैमिली के, के खर्चों को खर्चों को चला सकें। इसलिए उन्होंने सोचा कि बड़े शहर में जाते हैं लाइक मुंबई और वहाँ पे उन्हें कुछ ना कुछ अर्निंग मिल जाएगी जिससे वो अपनी फैमिली को प्रॉपरली कैरी कर पाएंगे। बेटा ऐसे ही होता है, छोटे-छोटे टाउन से, विलेज से लोग बड़े शहरों में आते हैं क्योंकि बड़े शहरों में वर्क ज़्यादा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्शंस होते रहते हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों को आ, काम मिल जाता है। लेकिन फिर भी उन्हें कितनी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है उन्हें हम इस चैप्टर में देखेंगे। With their help Jatriya Bhai began to repair torn fishing net. तो अपने उन्हीं रिलेटिव की मदद से जत्रिया भाई ने फिशिंग नेट्स, जो मछली पकड़ने वाले जो नेट्स होते हैं, उनको रिपेयर करने का काम शुरू किया। आपको पता है मुंबई समुद्र के किनारे है तो वहाँ पे बहुत सारे फिशरमैन्स होते हैं और ये फिशरमैन क्या करते हैं, मछलियाँ पकड़ते हैं। तो इन्हीं के जो फटे हुए फिशिंग नेट होते हैं उनको रिपेयर करने का काम जत्रिया भाई करते हैं। But the money he got was not enough. लेकिन इससे जो उन्हें पैसे मिलते हैं वो इतने पर्याप्त नहीं होते कि वो अपनी फैमिली के खर्चों को चला सकें। Because he had to pay for the medicines, food, school fees and rent for the house. यहाँ उनको दवाइयों, अगर कोई बीमार पड़ गया तो दवाइयों का खर्चा, अपने खाने का खर्चा, स्कूल की फ़ीस और रेंट, घर का किराया भी देना पड़ता है। देखिए बच्चों, इनका घर कितना आ, कितना बिल्कुल मेंटेन भी नहीं है और बिल्कुल कैसा पुअर सा एक झोपड़ी जैसा घर है, पर इसके लिए भी, इस छोटे से घर के लिए भी उनको रेंट पे करना पड़ता है। Here they even had to buy water, यहाँ तक कि उन्हें पानी भी खरीद कर पीना पड़ता है। Young Sidya had to work in the nearby fish factory to earn some money. और जो उनका बेटा सिद्धिया है वो थोड़े से पैसे के लिए पास की फ़िश फैक्ट्री में काम करता है। वो अभी छोटा है तो from four o'clock till seven o'clock in the morning he cleaned and sorted the big and small fishes. तो वहाँ पे जो फ़िश फैक्ट्री में जाता है सुबह चार बजे से लेके सुबह के सात बजे तक वो फिशेस को क्लीन करता है और छोटी एंड बड़ी फिशेस को अलग अलग सॉर्ट आउट करके रखता है। Then he would come home, take a nap and go to school in the afternoon. फिर वो घर आता है, टेक अ नैप मतलब थोड़ी सी नींद लेता है। नैप मतलब थोड़ी सी जो नींद होती है ना ज़रा देर की, उसको नैप बोलते हैं। And go to school in the afternoon, और दोपहर में स्कूल जाता है। In the evening he would wander around the vegetable market, और इवनिंग में वो वेजिटेबल मार्केट में घूमता है। He would help some mem sahab lady to carry her bags और go to the railway station to pick up the empty bottles and newspaper to sell to the kabadi wala junk seller. अब वो इवनिंग में वेजिटेबल मार्केट में टहलता है कि अगर कोई लेडी है जो कि अच्छी फैमिली से है, रिच फैमिली से है, तो उसका बैग कैरी करने में उनकी हेल्प करता है, तो उससे उसको थोड़े बहुत पैसे मिल जाते हैं। और अगर ऐसा नहीं हो पाता तो वो रेलवे स्टेशन में जाता है और वहाँ पे खाली बोतलें, न्यूज़पेपर्स, इन सबको कलेक्ट करता है और कबाड़ी वाला यानी जंक सेलर को बेच देता है। तो ये थोड़े थोड़े पैसों के लिए सिद्धिया को वर्क करना पड़ता है। Somehow they were managing their life in the city, और किसी तरह से वो सिटी में अपनी लाइफ को मैनेज कर रहे हैं। मतलब उनकी लाइफ एक प्रॉपरली तो नहीं चल रही, लेकिन किसी तरह से वो अपना जीवन चला रहे हैं। It was night but Sidhya had not come home. Jhimli was watching a dance on TV. अब रात थी, सिद्धिया अभी भी घर नहीं आया था और झिमली टीवी पर एक डांस देख रही थी। और ये डांस कैसे देख रही थी? देखिए बेटा, वो विंडो से डांस देख रही है through the neighbours, through the neighbours window. Neighbour के घर में जो टीवी है उसमें और इसके घर में जो विंडो लगी हुई है, विंडो से वो नेबर के घर के टीवी में डांस देख रही है। But Jatriya did not watching TV, here everything was so different. लेकिन जत्रिया का मन टीवी देखने में नहीं लग रहा, वो टीवी नहीं देख रहा, वो सोच रहा है यहाँ पर चीज़ें कितनी अलग हैं। The day would pass running around for work, but the evening brought back old memories. अब पूरा दिन इधर उधर काम ढूंढने में ही चला जाता है, काम करने में ही चला जाता है, और जब शाम होती है तो वो फिर से पुरानी मेमोरीज़ को याद करता है कि कैसे उसके दिन गांव में अच्छे से चल रहे थे। Okay.
अब हम इसके क्वेश्चंस देखते हैं। Jatriya felt alone even in the crowd of people. How you ever felt like that? अब देखिए मुंबई तो इतना भरा हुआ शहर है, लेकिन फिर भी जत्रिया को अकेला एलोन फील हो रहा है। क्यों? Because Jatriya is having many problems. बच्चे जब आपके पास बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, इस फीलिंग को आप नहीं समझ पाएंगे, लेकिन आपके पेरेंट्स शायद कभी इस सिचुएशन से गुजरे हों कि जब आपके दिमाग में कोई प्रॉब्लम चल रही होती है तो आप लोगों की भीड़ में भी होते हैं, लेकिन फिर भी आप उसी के बारे में सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं। तो इस प्रकार से भीड़ में भी आपको अकेलापन फील होता है, आपको लगता है there is nobody to help you, there is nobody to support you. तो इसी तरह से जत्रिया भाई को भी लग रहा है यहाँ कोई भी उनका सपोर्ट करने के लिए नहीं है, कोई भी उनकी हेल्प करने के लिए नहीं है। तो मुंबई जैसे भीड़ भाड़ वाले शहर में भी उनको अकेला फील हो रहा है। Imagine how it feels to leave one's own place and go far away to live in a new place. अब सोचिए कि किसी को अगर अपनी जगह छोड़कर जाना पड़े, अपना शहर छोड़कर जाना पड़े और एक नए शहर में रहना पड़े तो उसे कैसा फील होता है। देखिए बेटा, थोड़ा तो बुरा लगता है क्योंकि आपको पुराने फ्रेंड्स आपके छूट जाते हैं। जैसे आप लोग कभी आपके मम्मी पापा का ट्रांसफ़र होता है तो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हो, लेकिन आपको ऐसी कोई फाइनेंशियल ट्रबल का सामना तो नहीं करना पड़ता। बट जत्रिया भाई को फाइनेंशियल प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है because यहाँ उसे नया काम देखना है, अपनी फैमिली को कैसे चलाना है उसके बारे में सोचना है, तो उसके लिए ये बहुत डिफ़िकल्ट है। लेकिन अगर आप अपनी बात करें तो आपके पापा का बाई चांस ट्रांसफ़र होता भी है, आप एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाते हो, शुरू में आपके फ्रेंड्स नहीं होते हैं, आपको पुराने फ्रेंड्स को छोड़ के आना पड़ता है, तो मे बी आप थोड़े दिन तक आप बैड फील करो, बट आफ्टरवर्ड्स आपको वहाँ पे धीरे धीरे अच्छा लगने लगेगा। ओके, I hope आप लोग ऐसा फील करते होंगे। Why do you think families like that of Jatriya are coming to big cities? देखिए जत्रिया जैसे पुअर लोगों की फैमिलीज बिग सिटीज़ में क्यों आती है? क्योंकि उनको अपने विलेज में या अपने छोटे से शहर में काम नहीं मिल पाता, वहाँ के आ, काम से या वहाँ की अर्निंग से उनका गुजारा नहीं हो पाता है, तो उन्हें बिग सिटीज़ में काम की तलाश में आना पड़ता है। Have you seen any children in your school और neighbour who also go to work? बेटा आपके आसपास आपके नेबरहुड में ऐसा कोई बच्चा है जो काम करता है? वैसे तो जिन जितनी भी प्रिविलेज्ड फैमिलीज़ हैं, जैसे आपकी आप सबकी फैमिलीज़ हुई, क्योंकि आप अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, आप में से किसी के पेरेंट आपको पढ़ने के सिवा और कोई काम नहीं करने देते होंगे, ठीक है। लेकिन ऐसे कई बच्चे हैं जिन्हें आप देखेंगे रेस्टोरेंट में छोटे-छोटे बच्चे काम करते हैं। हालांकि अब गवर्नमेंट ने इस पर फुल रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है कि फोर्टीन ईयर्स से छोटे किसी भी बच्चे से अगर कोई वर्क कराया जाएगा then it will be a crime. लेकिन फिर भी जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं वो खेतों में अपने मम्मी पापा की हेल्प करते हैं। तो इस तरह से जो गरीब फैमिलीज़ हैं वहाँ अभी छोटे बच्चों को काम करना पड़ता है। What kind of work do they do and why do they have to work? तो अगर आपके आसपास ऐसा कोई है जो काम करता है और किस तरह का काम करता है वो आपको लिखना है। And why do they have to work?
ऑब्वियस सी बात है कि उनके पास प्रॉपर मनी नहीं है जिससे वो अपनी घर का खर्चा चल सके। तो ऐसे में बच्चों को भी पेरेंट्स की हेल्प करनी पड़ती है कि वो अर्निंग में थोड़ी बहुत ही सही बट हेल्प कर सके। Okay children, it's all for today's section. Thank you.